Welcome to Eminent Study. आज की खबर है, भारतीय छोटे या मध्यम उद्योगों की अमेरिकी एजेंसियाँ देंगी ऋण। चलिए इसमें देखते हैं विस्तार से कि क्या क्या होने वाला है। दो अमेरिकी एजेंसियों यूएसएआईडी और डीएफसी ने ग्रीन एनर्जी या नवीकरणीय ऊर्जा में निवेश करने के लिए भारत के छोटे एवं मध्यम उद्योगों SMEs को संयुक्त रूप से loan देने की पेशकश की है। यह ऋण इकतालीस मिलियन डॉलर का होगा। यूएसएआईडी का पूरा नाम है United States Agency for International Development और डीएफसी का पूरा नाम है US International Development Finance Corporation. इस ऋण का उपयोग करके रूफटॉप सोलर इंस्टॉलेशन किया जाएगा। इस loan से SMEs की रिलायबल पावर तक पहुँच सुनिश्चित होगी और इस, इससे लागत को कम करने में भी मदद मिलेगी। आपको बता दें कि भारत के वाणिज्यिक और औद्योगिक क्षेत्र बिजली के लिए काफ़ी अधिक शुल्क का भुगतान करते हैं। SMES का भारत के औद्योगिक क्षेत्र में खपत कुल ऊर्जा का अड़तालीस परसेंट हिस्सा है। यूएसएआईडी और डीएफसी ने इन सभी चुनौतियों से निपटने के लिए न्यूयॉर्क स्थित एक पर्यावरण केंद्रित निवेश फर्म इनकरेज कैपिटल और दो भारतीय गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों सीकर फाइनेंशियल, सीकेर्स फाइनेंशियल और इलेक्ट्रॉनिका फाइनेंस लिमिटेड ईएफएल के साथ साझेदारी की है। गौरतलब है कि रूफटॉप और सौर ऊर्जा उत्पादन काफ़ी कारगर साबित होगा। इससे कम मासिक ऊर्जा लागत में साथ साथ रोजगार सृजन और आर्थिक विकास भी हो सकेगा। इसके साथ ही यह कार्बन उत्सर्जन को कम करने और वायु की गुणवत्ता में सुधार करने में ही मदद करेगा। धन्यवाद दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर जरूर करें जिससे सबके पास ये daily current news का प्रोग्राम पहुँचे और सबको बेनिफिट मिले इससे। धन्यवाद।